नमश्कार स्वागत आपका पूनम वेच किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं गवार के फली की भूज़ी किस तरह से बनाएगे आप चलो शुरू करते हैं हमने 500 ग्राम गवार की फली ले हैं इसको हमने आगे से और पिछे से दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा कट कर लिया हैं अब हम इसे दो कर उबालेंगे फली ओ को हमने दो लिया हैं अब हम इसे उबाल लेंगे फली उबल गई हैं तकरीबन 10-12 मिनिट हो गए हैं अब हम इसे निकाल लेंगे फली को हमने अबाल लिया है उबाल के इसको छलने में निकाल लिया जब पान ये अलग हो गया पानी हमने निकाल देना है, फली को हमने नी चोड़ लिया है, अब एक बार हम क्या करेंगे, हाथ से इसको इस तरह से, थोड़ा सा मसल देंगे, पैन में हमने तेल डाल दिया है, आधा बड़ा चमश में तेल डाला है, साथ ही डालेंगे तीरा, उसके बार डालेंगे, पुटा हुआ, परे मिर्च, लेतोन और अधरक कपेट, एक छोटा कटा हम प्याज, भून लेंगे, गवार की पली हर्याना राध्यास्वान में जादा बनाए जाती है, मसाला भून गया है, अब हम डालेंगे पली, दो मिनट तक हमने से फ्राई कर लिया है, अब हम इसमें डालेंगे, आदा चमच लाल मिर्च, हल्दी, नमक स्वादन सा, धनिया पाउडर लालेंगे, गैसी फ्लेम को कम रखेंगे, हम तीन से चार मिर्ट बिल्कुल लॉफ लेम में से टककत पकाएंगे, टककन अटा कर देखेंगे, गोहार की फली हमारी बन कर विल्कुल रेड़ी है, इसकी हमने भुजी बनाई है, और इसमें हमने किसी भी तरह का कोई खटाई, दही, तमाटर यूज ने किया है, और यह बत्ती भी बहुत अच्छी है, फाने में स्वाद लगती है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद तो लाइक शेर जरूर करिए, चैनल को सिब्क्राइब जरूर करना